नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
किसानों को समय पर राहत देने के लिए पूरी तैयारी रखे सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने राज्य में अब तक सामान्य से मानसून की कम बारिश को लेकर शुक्रवार को उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की। इस दौरान सीएम ने अधिकारियों को राज्य के सभी जिलों में बारिश का निरंतर आकलन का निर्देश दिया। साथ ही कहा है कि जिस इलाके में कम बारिश की स्थिति आगे भी बनी रहती है तो वहां किसानों को राहत देने के लिए नई योजना शुरू करने की कार्ययोजना बनाए। बैठक में वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव, कृषि मंत्री दीपिका पांडे सिंह के अलावा मुख्य सचिव एल खियागते समेत कई वरीय अधिकारी भी मौजूद थे। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि वैसे क्षेत्र जहां पानी की कमी है, उन क्षेत्रों का सर्वे कराकर वहां नई सिंचाई परियोजना की संभावना तलाशे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि अगर कम बारिश की स्थिति आने वाले कुछ दिनों तक और बनी रहती है तो उससे निपटने की पूरी रणनीति तैयार करे। उन्होंने अधिकारियों से कहा है कि खेतों में पटवन की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए सिंचाई परियोजनाओं के कार्य में तेजी लाए। इसके साथ वैकल्पिक कृषि की भी तैयारी कर ली जानी चाहिए। मुख्यमंत्री आवास घेरने जा रहे सहायक पुलिसकर्मियों पर लाठीचार्ज। अस्थायीकरण की मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहे सहायक पुलिसकर्मियों की शुक्रवार को पुलिस के जवानों के साथ जमकर नोकझोंक हो गई। इस दौरान हुई झड़प के पुलिस ने आंदोलनकारियों पर जमकर डंडे बरसाए। इसके बाद कांके रोड में सीएम आवास के पास प्रदर्शन स्थल पर अफरा तफरी मच गई। लाठीचार्ज में कई महिला एवं पुरुष सहायक पुलिसकर्मी घायल हो गए। हालांकि भगदड़ और धक्का मुक्की के चलते कई पुलिसकर्मियों को भी चोट आई है। इधर सीएम आवास के पास से खदेड़ने के बाद पुलिस टीम मोरहाबादी मैदान पहुंची है और सहायक पुलिसकर्मियों द्वारा जगह जगह प्लास्टिक तिरपाल से बनाए टेंट को तोड़ दिया है। किसानों के लिए पचहत्तर दिनों की कार्य योजना बनाए दीपिका। कृषि मंत्री दीपिका पांडे सिंह ने शुक्रवार को नेपाल हाउस स्थित सचिवालय में कृषि निदेशालय, उद्यान निदेशालय एवं भूमि संरक्षण निदेशालय द्वारा संचालित योजनाओं की समीक्षा की। इस क्रम में उन्होंने अधिकारियों को स्पष्ट निर्देश दिया है कि तीनों निदेशालय पचहत्तर दिनों की कार्ययोजना बनाकर समयबद्ध तरीके से किसानों को संबंधित योजनाओं का लाभ पहुंचाए। कृषि मंत्री ने किसानों को ऋण माफ करने को लेकर उन्होंने दो से तीन दिनों में एसएलबीसी के साथ बैठक करने एवं राज्य में स्वीकृत उनहत्तर कृषक पाठशाला को धरातल पर उतारने का निर्देश दिया है। किसानों को उच्च कोट के बीज उपलब्ध कराने एवं मिलेट मिशन के तहत जल्द से जल्द लाभुकों का चयन कर डीबीटी के माध्यम से बीज की राशि उपलब्ध कराने की हिदायत दी। उन्होंने अधिकारियों को हर विधानसभा क्षेत्र में कम से कम 25 तालाबों का जीर्णोद्धार कराने एवं डीप बोरिंग की गति तेज करने का निर्देश दिया है।
अमित शाह आज करेंगे चुनावी शंखनाद। भाजपा शनिवार को रांची के प्रभात तारा मैदान से विधानसभा के चुनावी समर का शंखनाद करेगी। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भाजपा की विस्तारित कार्य समिति की बैठक में शिरकत करेंगे। प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी की अध्यक्षता में विस्तारित कार्य समिति में मंडल, जिला एवं प्रदेश स्तर के दायित्वधारी पच्चीस हजार कार्यकर्ता भाग लेंगे। कार्यक्रम के समापन सत्र में भारत के गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह का संबोधन होगा। शनिवार की दोपहर एक बजे अमित शाह रांची पहुंचेंगे। बता दें, विस्तारित कार्य समिति बैठक में शामिल होने के बाद वह प्रदेश मुख्यालय में भाजपा की कोर कमेटी के नेताओं के साथ विधानसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर बैठक करेंगे। विस्तारित कार्य समिति में प्रदेश प्रभारी एवं राज्यसभा में मुख्य सचेतक डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी, विधानसभा चुनावी प्रभारी केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान, सह प्रभारी एवं असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा, क्षेत्रीय संगठन महामंत्री नागेंद्र त्रिपाठी मौजूद रहेंगे। Jharkhand में आठ साल बाद टेट के लिए तेईस से आवेदन। Jharkhand में आठ साल बाद शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी के लिए 23 जुलाई से 22 अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन भरे जा सकेंगे। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने शुक्रवार को विज्ञापन जारी किया। पहली से पांचवी और छठी से आठवीं की अलग अलग पात्रता परीक्षा होगी। वहीं डीएलएड और बीएड प्रशिक्षित अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकेंगे। एससी, एसटी, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा और दिव्यांग कोटि के अभ्यर्थियों को निर्धारित शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक प्राप्तांक में पाँच प्रतिशत की छूट मिलेगी। विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह को प्राप्तांक में सात प्रतिशत की छूट दी जाएगी। अभ्यर्थियों को आवेदन करने के लिए सात सौ रुपये से लेकर तेरह सौ रुपये तक शुल्क देना होगा। सामान्य जाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग व आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अभ्यर्थियों को तेरह तेरह सौ रुपये और अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति और दिव्यांग कोटि के अभ्यर्थियों को सात सात सौ रुपये और आदिम जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए पाँच सौ रुपये का शुल्क लगेगा। Jharkhand के 290 इंटर कॉलेजों के हर संकाय में बढ़ी 128 सीटें। Jharkhand के 290 इंटर कॉलेजों में नामांकन की सीट बढ़ा दी गई है। इसमें 190 प्रस्वीकृत प्राप्त और 100 स्थापना अनुमति प्राप्त इंटर कॉलेजें शामिल हैं। इन सभी कॉलेजों में प्रति संकाय 128 सीट की बढ़ोतरी की गई है। अब इन कॉलेजों में तीन सौ चौरासी और बढ़ी हुई 128 सीटों को मिलाकर प्रति संकाय 512 सीटों पर नामांकन होगा। शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम ने शुक्रवार को विभागीय प्रस्ताव को मंजूरी दे दी। शिक्षा मंत्री ने कहा है कि राज्य के वित्त रहित संस्थानों में इंटर में नामांकन के लिए सीट बढ़ोतरी का प्रस्ताव लंबित था, जिसे स्वीकृति दी गई। शिक्षा मंत्री ने यह भी बताया है कि अगली बार नए तरीके से सीटों का बंटवारा किया जाएगा।
रांची में आज छाएँगे बादल, कोल्हान में येलो अलर्ट। Jharkhand के कोल्हान प्रमंडल के जिलों में शनिवार को भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने 20 और 22 जुलाई को भी कोल्हान के जिलों पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम और सिमडेगा में गरज और कहीं-कहीं वज्रपात के साथ भारी वर्षा येलो अलर्ट जारी किया है। इधर रांची समेत राज्य के दक्षिणी भागों में शनिवार को आसमान में गहरे बादल छा सकते हैं। बंगाल की खाड़ी में बना निम्न दबाव का क्षेत्र अति दबाव में परिवर्तित हो रहा है। खाड़ी के मध्य हिस्से में स्थित यह सिस्टम शनिवार को दोपहर से पहले उड़ीसा के पूर्वी तट को पार कर छत्तीसगढ़ की ओर प्रस्थान करेगा। इसके प्रभाव से Jharkhand में घने बादल छाएँगे और अगले दो दिन राज्य के दक्षिणी हिस्से और 22-23 जुलाई को पूरे राज्य में बारिश के आसार हैं। वहीं Jharkhand में पिछले 24 घंटे के दौरान मानसून कमजोर रहा है। Jharkhand के सात जिलों के 1041 स्कूलों में शुरू होगा पलास। राज्य के सात जिलों के 1041 विद्यालयों में वर्ष 2024-25 के पाँच स्थानीय भाषाओं संथाली, मुंडारी, हो, कुड़ुख और खड़िया में बहुभाषी शिक्षक कार्यक्रम पलास की शुरुआत होगी। इन सात जिलों में लातेहार, सिमडेगा, लोहरदगा, खूंटी, पश्चिमी सिंहभूम, साहेबगंज और दुमका शामिल है। यह कार्यक्रम यूनिसेफ और एलएलएफ के सहयोग से संचालित होगा। बता दें, Jharkhand सरकार की ओर से विगत दो वर्षों से राज्य के छह जिलों गुमला, सिमडेगा, लोहरदगा, खूंटी, पश्चिमी सिंहभूम और साहेबगंज के दो सौ उनसठ विद्यालयों में मातृभाषा आधारित बहुभाषी शिक्षा कार्यक्रम का संचालन किया जा रहा है। इस कार्यक्रम से प्रारंभिक स्तर पर बच्चों को सीखने में सकारात्मक परिणाम देखने को मिले हैं। मुख्यमंत्री 22 को बरहेट में करोड़ों की देंगे सौगात। मुख्यमंत्री Hemant Soren 22 जुलाई को बरहेट पहुँच रहे हैं। इस दौरान वह कीताजोर में निर्मित ग्रिड तथा शिवगादी मेले का उद्घाटन करेंगे। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने 24 जनवरी 2021 को इस ग्रिड की आधारशिला रखी थी। वहीं जनवरी 2024 में इसका निर्माण पूर्ण हो गया। बता दें, सत्तर पॉइंट सात चार करोड़ की लागत से इसका निर्माण हुआ है। इसके उद्घाटन के बाद बरहेट, पतना, सीता पहाड़, मोदी कोला, बरहरवा व ग्रामसीर पीएसएस को इससे बिजली मिलेगी। इससे कुल अस्सी हजार उपभोक्ता लाभान्वित होंगे। सहायक अध्यापकों ने की सीएम आवास घेराव की तैयारी। सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा की बैठक गुरुवार की शाम को डीवीसी मैदान चंद्रपुरा में सीमा कुमारी की अध्यक्षता में हुई। 20 जुलाई से मुख्यमंत्री Hemant Soren के आवास के अनिश्चितकालीन घेराव कार्यक्रम में भाग लेने का निर्णय लिया गया है। जिला सचिव दिलशाद अहमद ने कहा है कि इस आंदोलन में राज्य के बासठ हजार सहायक अध्यापक भाग लेंगे। इसको लेकर हर प्रखंड में बैठक की गई है। उन्होंने कहा है कि पूर्व शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो जिंदा होते तो आंदोलन की नौबत नहीं आती। वे सहायक अध्यापकों की मांगों को कैबिनेट से पारित कर देते। उन्होंने कहा है कि इस सरकार ने 18 दिसंबर 2021 के समझौते को अब तक लागू नहीं किया है।
जल सहियाओं को अठारह हजार मानदेय दे सरकार संघ। जल सहियाओं ने अपनी मांगों को लेकर स्थानीय विधायक सह विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो के आवास बड़वा में पांच सूत्री मांग पत्र सौंपा। स्पीकर के अनुपस्थिति में झामुमो जिला सचिव परेश यादव के मांग पत्र सौंपा गया। जल सहियाओं ने कहा है कि पिछले कई वर्षों से कार्य कर रही हूं, लेकिन उन्हें कुछ भी सुविधा उपलब्ध नहीं है। सिर्फ एक हजार रुपये प्रोत्साहन राशि के रूप में विभाग से दिया जा रहा है। बढ़ती महंगाई में एक हजार रुपये का मूल्य कुछ भी नहीं है। मौके पर बसंती भारती भी मौजूद थी। मेले में कांवड़ियों की सुरक्षा और सेवा को दे प्राथमिकता। श्रावणी मेले में स्टेशनों में व्यवस्था का जायजा लेने शुक्रवार को रेल एसपी धनबाद मनोज स्वर्गियारी जसीडीह स्टेशन पहुंचे। उन्होंने जसीडीह स्टेशन का निरीक्षण कर पुलिस पदाधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए हैं। इसके बाद पुलिसकर्मियों को ब्रीफ किया कि मेले के दौरान जीआरपी व आरपीएफ दोनों संयुक्त रूप से आने वाले कांवड़ियों की सुरक्षा के लिए स्टेशन परिसर में तैनात रहेंगे। उन्होंने पुलिसकर्मियों को उनकी ड्यूटी बताई और कहा है कि स्टेशनों पर पहुंचने वाले कांवड़ियों व यात्रियों की सुरक्षा और सेवा को प्राथमिकता देकर सभी काम करें। प्लेटफॉर्म सहित स्टेशन परिसर के अन्य स्थानों पर कर्तव्य व सेवा भाव से अपनी ड्यूटी निभाएंगे। लोहरदगा के आपदा प्रबंधन पदाधिकारी पंद्रह हजार रिश्वत लेते गिरफ्तार। लोहरदगा के आपदा प्रबंधन पदाधिकारी विभा कुमार पंद्रह हजार रुपए रिश्वत लेते गिरफ्तार किए गए हैं। रांची की एसीबी टीम ने शुक्रवार को उन्हें घूस लेते रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया है। शहरी क्षेत्र के वरदान हॉस्पिटल से उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। मुआवजा दिलाने के एवज में उन्होंने रिश्वत की मांग की थी। इसके साथ एक बिचौलियों को भी एसीबी ने दबोचा है। बता दें, एक बच्चे की तालाब में डूबकर मौत हो गई थी। उसके परिजनों ने मुआवजे के लिए आवेदन किया था। आवेदन करने के बाद जब कोई कार्रवाई नहीं हुई तो बिचौलिए ने काम करा देने का उन्हें भरोसा दिया। इसके बाद उनसे मुआवजे दिलाने के नाम पर रिश्वत मांगी गई थी। कुष्ठ आश्रम का तेईस को मुख्यमंत्री करेंगे शुभारंभ। राजधानी के धुरवा स्थित विधानसभा के पीछे के मुडमा मौजा में बने दो सौ छप्पन फ्लैट का मुख्यमंत्री Hemant Soren 23 जुलाई को उद्घाटन करेंगे। उसी समय आवासों की चाबी भी लाभुकों को मुख्यमंत्री सौंपेंगे। यह फ्लैट रांची के विभिन्न स्थानों पर जैसे तैसे रह रहे कुष्ठ प्रभावित लोगों के लिए बनाया गया है। प्रोजेक्ट भवन स्थित अपने कार्यालय कक्ष में शुक्रवार को नगर विकास सचिव अरवा राजकमल की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय समन्वय समिति की बैठक हुई। बैठक में रांची उपायुक्त आरएमसी प्रशासनिक सहित नगरीय प्रशासन निदेशक सत्येंद्र कुमार, विभाग के अपर सचिव ज्ञानेंद्र कुमार, अपर सचिव मनोहर मरांडी, जुड़को के PDF Amit Chakraborty, GM Vinay Kumar Rai, Ranchi smart city के जीएम राकेश कुमार नंद, किशोर अवर सचिव अतुल कुमार और टाटा कंपनी के मुख्य रेजिडेंट कार्यकारी संजय मोहन श्रीवास्तव थे।
डॉक्टरों की बायोमेट्रिक हाजिरी का होगा सत्यापन। राज्य सरकार के सभी स्तर के स्वास्थ्य केंद्र व मेडिकल कॉलेजों में कार्यरत चिकित्सक व चिकित्सा कर्मियों को हर हाल में बायोमेट्रिक हाजिरी बनानी होगी। स्वास्थ्य विभाग की ओर से अब इसका क्रॉस वेरिफिकेशन किया जाएगा। क्रॉस वेरिफिकेशन में ए ई बी एस एस से उपस्थिति दर्ज नहीं करने वालों को पहले तो हाजिरी दर्ज करने के लिए मैसेज, मेल और कॉल भी जाएगा, लेकिन पाँच दफ़ा यदि किसी की हाजिरी दर्ज नहीं होगी तो उसे स्पष्टीकरण जाएगा। धन्यवाद।